नमस्कार दोस्तो अब यबी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी विग ब्रेकी नीज आप सीधा लाइव देख सकते हैं सरद्धा वालकर के कथित तोर पर 35 टुकड़े करने वाले आरूपी आफ़ताप पूनवाला की वेन पर आज कुछ लोगों ने तलवार से हमला कर दिया है पुलिस ने दो हमलावारों को हिरासत में लिया है सुरुती जानकर भी बता गया कि ये सबी हमलावार हिंदू सेना से जुड़े हैं लेकिन हिंदू सेना ने बयान जारी करके का कि हमारा हमलावरों से कोई लेना देना नहीं है हम कानून को मनते हैं ये हमला उस वक्त हुआ जब दिल्ली पुलिस अपताप को एप एस एल बिल्डिंग लेकर पहुची थी वेन के पहुचते ही घात लाकर बैठे हमलावरों ने अपनी कार को पुलिस वेन को ओवर टेक करके उसके सामने खडी कर दी और इसके बाद उन्होंने तलवार निकाली और वेन में मौजूद पुलिस अधिकारियों पर तांदी जब में पुलिस अधिकारियों ने भी पिस्टोर निकाली और हवाई फारिंग करने की दूस्तों पोजीशन में आ गए थी इसके बाद भी हमलावार पीछे नहीं हुए और पुलिस अधिकारियों को तलवार से ड़ाते रहे इससे पहले कि ड्राइवर वेन को वहाँ से आगे ले जाता हमलावारों ने वेन के पीछे दरवाजे को खोल दिया इसी वेन में अपताप मौजूद था हमलावारों ने दरवाजा खोल उसे मारने के लिए आगे वड़े तभी वेन के अंदर अपताप के साथ मौजूद पुलिस कर्मियों ने हमलावारों पर बंदूप तान दी इस वज़े से हमलावार पीछे हट गए इसके बाद पुलिस वेन का दरवजा बंद कर दिया गया था और वेन को आगे ले जाए गया इस दोरान भी हमलावार वेन पर तलवार से हमला करते रहे हमलावारोंने पुलिस की गिरभतारी पर कहा अरेष्ट होने से हमें कोई दिक्कत नहीं है हमें अपनी बहन बेटियों को बचाना है इसके लिए हमें कानून को हाथ में लेना पड़े तो हम लेंगे सुबे से हम यही पर बैठे थे और मौके की तलास में थी एक हमलवर ने का कि हम एक बार रात को 11 वजी भी आये थे लेकिन अपताप नहीं मिला और आप दोस्तों उनकी वेन पर हमला हो गया है बहुती बड़ी खबर इस वक्ता आ रही है भारी पुलिस फोर्स तैनात करते गई है और पुलिस छानमीन कर रही है